जय हिंद दोस्तों, IPO आते हैं, IPO चले जाते हैं, कुछ IPO पैसा बना के दे के जाते हैं, कुछ डुबो के जाते हैं। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं deepak builders के IPO के बारे में। क्या ये पैसा बनाने वाला IPO है, इसमें आपको अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, काफ़ी सारी बातें आपको इस वीडियो में जानने के लिए मिलेगी। तो वीडियो को ध्यान से देखना और प्लीज़ अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। देखिए दोस्तों, सारी बातें हमें यहाँ पे जानने के लिए मिलेगी। कंपनी की डिटेल क्या है, IPO की डिटेल क्या है, साथ ही कंपनी के Financials क्या है, कंपनी प्रॉफिट मेकिंग है या फिर लॉस मेकिंग है, साथ में पीयर कंपैरिजन में इसकी कौन सी कंपनियां हैं, वैल्यूएशन के हिसाब से ये कंपनी महंगी या सस्ती है, साथ ही पॉजिटिव एंड नेगेटिव्स के बारे में जानेंगे और फ्यूचर में इसके लिए क्या एस्पेक्ट्स रहने वाली है वो सभी भी हम यहाँ पे जानेंगे। लेटेस्ट GMP क्या चल रही है और इसके लिए अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए वो भी हम यहाँ पे जानेंगे। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं कंपनी के बारे में। तो देखिए, जैसा कि नाम से यहाँ पे पता चल रहा है, deepak builders and engineers से कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड काम करती है और इसकी स्पेशलाइजेशन है। देखिए, कंस्ट्रक्शन जो सेक्टर है ना वो बहुत कॉम्पिटिटिव सेक्टर है, लेकिन यहाँ पे जो deepak builders की अगर हम यहाँ पे बात करें तो कंपनी का स्पेशलाइजेशन है किसमें, ये बनाती है administrative, institutional and industrial building, साथ में hospital, stadium, residential complex and other infrastructural project. अगर आप यहाँ पे देखोगे तो देखिए, जंग ए आज़ादी ये पंजाब में बनी हुई है, international cricket stadium new Chandigarh Punjab में, ये भी इनके द्वारा बनाया गया है। साथ ही अगर हम यहाँ पे देखें गोल्डन टेम्पल आप सभी जानते हो, तो उसका जो हेरि-, हेरिटेज वॉक है वो भी जो है इन्होंने बनाया है deepak builders and engineers ने। साथ ही करुणा सागर, महर्षि वाल्मीकि तीर्थ आस्था, ये भी किसने बनाया है, ये भी बनाया है deepak builders and engineers. तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा कंपनी के बारे में एक ओवरव्यू तो मिल गया होगा कि कंपनी का यहाँ पे अच्छा खासा स्पेशलाइजेशन है जो हमें यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है। साथ ही अगर हम बात करें, देखिए ऐसे कोई भी कंपनी मुंह उठा के तो आ जाती नहीं कि चलो भाई IPO आ गया है मार्केट में, ठीक है। तो यहाँ पे ये IPO क्यों लेके आए, देखिए इनके ऊपर कुछ लोन है, डेट है, ठीक है, उसे इनको, अ, रीपेमेंट करना है, कुछ पार्ट यहाँ पे चुकाना है और कुछ जो उसका पार्ट है उसको ये बिजनेस पर्पज के लिए काम में लेने वाले हैं, सिंपल। अब अगर IPO डिटेल्स की अगर हम यहाँ पे दोस्तों बात करें तो IPO डिटेल्स के बारे में हम यहाँ पे जानेंगे तो 21 अक्टूबर 2024 यानी कि कल से जो है IPO के लिए आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। और लास्ट डेट जो है वो होगी इसकी 23 अक्टूबर। साथ में ही अगर आप हम इसका प्राइस देखें तो एक सौ बानवे से 203 इसका पर शेयर जो है प्राइस इशू रहेगा। साथ में ये बीएसई और एनएसई के ऊपर दोनों के ऊपर लिस्टिंग होने वाली है। और अगर हम ये बात करें IPO की साइज की तो 260 करोड़ का ये IPO इशू है। और ऑफर फॉर सेल की अगर बात करें, ऑफर जिसे आप सिंपली बोलते हो बयालीस पॉइंट तिरासी करोड़ का है और फ्रेश इशू दो सौ चौ सत्रह पॉइंट इक्कीस करोड़ का है, ठीक है। फेस वैल्यू यहाँ पे दस रुपये। फिलहाल प्रमोटर होल्डिंग जो है हंड्रेड परसेंट है। जैसे ही मतलब ये हमें, अ, IPO देखने के लिए मिलेगा उसके बाद में जो है प्रमोटर, जैसे ही लिस्टिंग होने वाली है, प्रमोटर जो होल्डिंग है वो बहत्तर पॉइंट पचास जो है यहाँ पे रह जाएगी। अब बात आती है हम यहाँ पे अप्लाई कैसे कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो रिटेल कैटेगरी में मिनिमम आप एक लोट के लिए अप्लाई कर सकते हो, जिसमें 73 शेयर मतलब तिहत्तर शेयर यहाँ पे होंगे और चौदह हज़ार आठ सौ उन्नीस रुपये का एक मिनिमम इन्वेस्टमेंट होगा। वहीं रिटेल कैटेगरी में अगर हम बात करें तो मैक्सिमम थर्टीन लोट के लिए आप अप्लाई कर सकते हो अप टू दो लाख, ठीक है। दो लाख तक के अमाउंट के लिए आप रिटेल की जो कैटेगरी है उसमें मैक्सिमम अमाउंट के लिए अप्लाई कर सकते हो। फिर हम अगर बात करें स्मॉल एच एन आई में तो आप दो लाख से लेकर दस लाख तक का पैसा यहाँ पे लगा सकते हो। स्मॉल एच एन आई में मैक्सिमम कितना, दस लाख, ठीक है, मिनिमम दो लाख, मैक्सिमम दस लाख। इसी प्रकार अगर हम बात करें big H N I, big H N I में मिनिमम अपना जो अमाउंट रहता है वो दस लाख से ऊपर रहता है और मैक्सिमम जितना अपने पास में शेयर है उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो ये इन्वेस्टमेंट के रिगार्डिंग आपको बात पता चल गई होगी। अब बात आती है सबसे इंपॉर्टेंट बात Financials के बारे में। देखिए Financials से हमें पता चलता है कि कंपनी की ग्रोथ किस तरीके की है, क्या हमें ये पैसा बना के देगी। साथ ही अगर हम बात करें इसके फ्यूचर में जो आने वाला है, इसको टेंडर मिलने वाले, बहुत सारी बातों के ऊपर भी ये सारी चीज़ें डिपेंड करती है। देखिए गवर्नमेंट प्रोजेक्ट्स होते हैं, बहुत सारे प्रोजेक्ट होते हैं, आपको पता है टेंडर बेसिस पे चलते हैं, ठीक है। अगर टेंडर कंपनी को मिल रहा है तो कंपनी बिजनेस करेगी, अगर नहीं मिल रहा तो बिजनेस नहीं करेगी, बिजनेस नहीं करेगी तो प्रॉफिट कहाँ से मिलेगा। तो फिलहाल अगर हम Financials की अगर हम यहाँ पे बात करें तो देखिए 2022 से लेकर 2024 तक अगर हम बात करें असेट्स की तो लगातार वृद्धि यहाँ पे देखने के लिए मिल रही है, रेवेन्यू में लगातार यहाँ पे वृद्धि देखने के लिए मिल रही है। और अगर हम बात करें पेट की, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, तो वो भी लगातार यहाँ पे बढ़ रहा है। नेटवर्थ है वो भी यहाँ पे लगातार बढ़ रही है। और फिलहाल अगर कंपनी के बाद हम रिजर्व एंड सरप्लस की अगर बात करें एज ऑन डेट, ठीक है, तीस जून 2024 तक तो कितना है, एक सौ अड़तीस पॉइंट तेईस करोड़ का है। और टोटल जो उधारियाँ है वो है एक सौ तिरपन पॉइंट सत्रह की, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं कंपनी के ऊपर डेट है, उसे को चुकाने के लिए जो है IPO लेके आ रही है, कुछ हिस्सा यहाँ पे जो है रीपेमेंट कर दिया जाएगा। अगर हम यहाँ पे रेवेन्यू की बात करें तो रेवेन्यू देखिए लास्ट financial ईयर में कितना बढ़ा है, उन्नीस परसेंट से बढ़ा है। साथ ही हम प्रॉफिट की बात करें तो प्रॉफिट यहाँ पे एक सौ बयासी परसेंट बढ़ा। कितना बढ़ा है, एक सौ बयासी परसेंट प्रॉफिट हमें यहाँ पे देखने के लिए मिला है। तो प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है, Financials हम यहाँ पे अच्छे बता सकते हैं, इसके स्ट्रॉन्ग बोल सकते हो। थोड़ा सा अगर हम यहाँ पे रेट थोड़ा ज़्यादा है कंपनी के ऊपर, बाकी Financials अच्छे हैं, प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है। क्लियर। अब अगर इसके पीयर्स में अगर बात करें तो देखिए आपने इसको देखा होगा, इरकॉन इंटरनेशनल को आप जानते होंगे, ठीक है। शेयर मार्केट में सारी की सारी ये कंपनियां ऑलरेडी लिस्टेड है। देखिए IPO आने के बाद कंपनी जो है शेयर मार्केट में लिस्ट होती है। अब अगर अर्निंग पर शेयर की बात करें तो deepak builders का जो चल रहा है सोलह पॉइंट चौरासी, इरकॉन का चल रहा है नौ पॉइंट सत्रह, आहलूवालिया का छप्पन पॉइंट जीरो छः, पी एस पी प्रोजेक्ट का चौंतीस पॉइंट बयालीस और ये एल टी डी सीमेंटेशन की अगर बात करें हम तो इसका है ये पंद्रह पॉइंट तिरानवे, ठीक है। वहीं अगर हम बात करें इनके पी रेशियो के बारे में तो पी रेशियो देखिए, अगर हम पी रेशियो की बात करें तो यहाँ पे दीपक एंड बिल्डर्स का जो पी रेशियो है वो मार्केट कैप के अकॉर्डिंग ठीक ठाक है, मतलब वैल्यूएशन के अकॉर्डिंग हम इसको ना तो महंगी बोल सकते हैं और ना सस्ती बोल सकते हैं। थोड़ा सस्ता होता तो ज़्यादा अच्छा होता। वहीं अगर की क्लाइंट्स की अगर हम बा, बात करें, की क्लाइंट्स में यहाँ पे कौन कौन है, तो देखिए बेसिकली राजस्थान, हरियाणा, पंजाब में का इसका जो है काम देखने के लिए मिलता है। तो ये northern railway, PWD Punjab, PWD Haryana, PWD Uttarakhand, ठीक है, ये मेजर जो है इसके क्लाइंट्स हैं, ठीक है। तो क्लाइंट्स से यहाँ पे आपको गवर्नमेंट प्रोजेक्ट भी यहाँ पे अच्छे खासे देखने के लिए मिलते हैं, तो कंपनी को आप अच्छी यहाँ पे बोल सकते हो। नेक्स्ट अगर हम बात करें स्ट्रेंथ, वीकनेस एंड अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में, तो देखिए स्ट्रेंथ क्या है कंपनी की। देखिए मैंने कहा यहाँ पे स्पेशलाइजेशन है, आपने देखा होगा यहाँ पे कंपनी का अच्छा खासा यहाँ पे स्पेशलाइजेशन आपको देखने के लिए मिल रहा है। सबसे इंपॉर्टेंट बात तो मुझे यहाँ पे कंपनी की यही लगती है, क्योंकि यह काम हर कोई नहीं कर सकता, क्लियर। वहीं अगर वीकनेस की अगर बात करें तो देखिए कंपनी 2017 में इनकॉर्पोरेटेड हुई थी, तो फिलहाल आप बोल सकते हो कि कंपनी नहीं है, ठीक है। और जियोग्राफिकल कंसंट्रेशन है नॉर्थन इंडिया में, मतलब नॉर्थन इंडिया में इसका ज़्यादा मेजर दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, ठीक है, इधर राजस्थान, इधर ही इसका जो है मेनली काम देखने के लिए मिलता है। इधर कोई भी अगर एडवर्स स्थिति अगर आती है तो यहाँ पे इसका बिजनेस है इफेक्ट हो सकता है। वहीं अगर बात करें अपॉर्चुनिटी की, अपॉर्चुनिटीज़ की, देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात ध्यान से समझना है, यहाँ पे कंस्ट्रक्शन जो लाइन है ना, वो ये जो सेक्टर है ना बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटिव सेक्टर है, क्लियर। तो यहाँ पे थोड़ा तो इशू रहता ही है। अब अगर हम बात करें इसके पास में अच्छा खासा growing infrastructure development in India, ठीक है, अपना जो है जियोग्राफिकल ये लोकेशन है और भी मतलब इनका एक्सपांसन कर सकती है, स्टेट्स को ये बढ़ा सकती है, ठीक है। और जैसे कि डिमांड है देखिए कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट की, बाकी देखिए डिपेंड तो करता है सब कुछ टेंडर के ऊपर ही, टेंडर कंपनी को मिलता है या नहीं मिलता है। तो सेक्टर जो है वो आप बोल सकते हो कॉम्पिटिटिव भी है, दूसरा डिमांडिंग भी है, तो दोनों ही बातें यहाँ पे लागू हो रही है। और अगर हम फ़िलहाल इस IPO के लिए अगर GMP की बात करें तो GMP जो है यहाँ पे लगभग साठ रुपये यानी लगभग तीस परसेंट आप बोल सकते हो, तीस परसेंट के करीब फ़िलहाल GMP चल रही है। और कल से जैसे IPO ओपन होगा तो हमें GMP के बारे में पता चलेगा। देखिए GMP एक सिर्फ अंदाज़ा होता है, सिर्फ GMP के बेसिस के ऊपर आप डिसाइड नहीं कर सकते कि आपको IPO के लिए अप्लाई करना है या नहीं करना है। तो यहाँ पे अगर हमने देखा तो कि वैल्यूएशन के हिसाब से जो कंपनी ठीक ठाक है, ग्रे मार्केट में GMP इसकी अच्छी ही चल रही है, ठीक है, थर्टी परसेंट अच्छी होती है, बाकी और अभी GMP का पता चल जाएगा। एंकर लिस्ट भी इसकी ठीक ठाक आई है। बाकी कंपनी ने Financials के हिसाब से कंपनी बढ़िया है, इसने मतलब रेवेन्यू तो जनरेट किया है, प्रॉफिट जनरेट करके दिया है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये सारी जो बातें हैं आपको समझ में आई होगी, जो भी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल थी मैंने आपको यहाँ पर बताने की कोशिश की है।
मेरी ओर से कोई रिकमेंडेशन नहीं है, आप अपना डिसीजन खुद से लेना, सारी बातों को समझना, ठीक है। उसके बाद में डिसाइड करना कि आपको इस IPO के लिए अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ठीक है। फिलहाल तो मैं खुद अगर पर्सनली अगर बात करूँ तो मैं तो इस IPO के लिए अप्लाई करने वाला हूँ, लॉन्ग टर्म के लिए भी करने वाला हूँ और लिस्टिंग गेन के लिए भी करने वाला हूँ। तो दोनों ही मेरे आ, मतलब इसमें ऑब्जेक्टिव रहेंगे। और अगर हम यहाँ पे बात करें कि जैसे ही आप IPO के लिए अप्लाई करोगे उसके बाद में अलॉटमेंट जो होगा वो कैफिन टेक्नोलॉजीज, यही इसका रजिस्ट्रार है, तो यहीं पे आपको जो है इसका अलॉटमेंट देखने के लिए मिल जाएगा। क्योंकि IPO अलॉटमेंट होने के बाद में बहुत से लोगों का इशू रहता है कि उन्हें पता ही नहीं रहता कि IPO जो अलॉटमेंट है वो कहाँ पे देखा जाए, तो ये इन्फॉर्मेशन भी आपके लिए यूज़फुल रहेगी। और प्लीज़ अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और अच्छा सा कमेंट करें। बाकी और क्या जानना चाहते हो वो भी हमें बताएं। तो अब आप मुझे बताना, ये अगर जो भी जानकारी मैंने आपको दी वो अगर आपको समझ में आपके लिए यूज़फुल रही तो आप इस IPO के लिए अप्लाई करने वाले हो करने वाले हो तो क्यों करने वाले हो, लिस्टिंग गेन के लिए, शॉर्ट टर्म गेन के लिए, लॉन्ग टर्म गेन के लिए, ये बात मुझे ज़रूर बताना कमेंट करके। और दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे एफकॉन्स इंफ्रास्ट्रक्चर का जो IPO है उसका भी अनाउंसमेंट हो गया है। ये भी IPO आपको जल्दी देखने वाला देखने के लिए मिलने वाला है। 25 अक्टूबर जो है इसकी स्टार्टिंग डेट है। 5430 ठीक ठीक ठाक साइज का जो IPO है वो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है। ओके दोस्तों, हैव अ गुड डे.